Hello guys, aaj ki es video में मैं बुद्धि से रिलेटेड विभिन्न परीक्षाओं में विभिन्न लेवल्स में पूछे गए प्रीवियस क्वेश्चन को discuss करूंगी, जैसे कि CTET हो गया आपका, आरटेट हो गया, HTET हो गया, ताकि आपको आने वाली परीक्षाओं में हेल्प मिल सके। तो इस video को एंड तक देखते रहिए और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर देना। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी बौद्धिक परीक्षण के लिए उपयोग करने की सावधानी नहीं है? इनकी जब आईक्यू टेस्ट करते हैं किसी बच्चे का तो उस टाइम पे कौन सी सावधानी इनमें से जरूरी नहीं है? फर्स्ट ऑप्शन है, आईक्यू टेस्ट के दौरान जो अनुचित रूढ़िवादी और छात्रों के बारे में जो भी नकारात्मक उम्मीदें हैं उनसे बचना चाहिए, तो ये सावधानी जरूर बरती जानी चाहिए। नेक्स्ट ऑप्शन है, बुद्धि का व्यक्तिगत आकलन परीक्षक और छात्र के बीच एक संरचित बातचीत है, तो ये ऑप्शन बिल्कुल गलत है। ये सावधानी बरतने की जरूरत नहीं होती, यानी कि बुद्धि का जब भी आकलन किया जाता है तब उस टाइम पे जो भी प्रेक्षक होता है और छात्र होता है उसकी जो भी पर्सनल बातचीत है उसका इससे कुछ कनेक्शन नहीं है। नेक्स्ट ऑप्शन है, समता की मुख्य एकमात्र विशेषताओं के रूप में आईक्यू परीक्षणों का उपयोग न करना, यानी कि किसी बच्चे की सिर्फ कैपेबिलिटी जानने के लिए ही आईक्यू टेस्ट नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट ऑप्शन है, एक समग्र आईक्यू स्कोर की सार्थकता की व्याख्या में सावधान रहना, तो ये भी बिल्कुल सही है, ये भी सावधानी बरती जानी चाहिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा बी, बुद्धि का व्यक्तिगत आकलन परीक्षक और छात्र के बीच एक संरचित बातचीत है, तो ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हावर्ड गार्डनर का कहना है कि कई प्रकार की बुद्धि या दिमाग के फ्रेम होते हैं, उसके द्वारा सुझाई गई बुद्धि की श्रेणी कौन सी है? यानी कि गार्डनर का मानना था कि बुद्धि के कई प्रकार होते हैं, इसलिए उन्होंने बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया है। उन्होंने बुद्धि के आठ प्रकार बताए हैं, जिसमें आते हैं म्यूजिकल बुद्धि, लिंग्विस्टिक बुद्धि, तार्किक बुद्धि यानी कि लॉजिकल या मैथमेटिकल बुद्धि, स्पेटियल बुद्धि, इस तरह के कुछ आठ प्रकार बताए हैं। तो उसने जो भी बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया है वो बुद्धि की श्रेणी कौन सी है? तो इसका राइट आंसर आएगा विश्लेषणात्मक बुद्धि, ए इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन है, बहुबुद्धि सिद्धांत के जनक कौन है? तो ये क्वेश्चन हम पहले discuss कर चुके हैं। बहुबुद्धि का सिद्धांत है वो गार्डनर ने दिया है, तो इसका राइट आंसर आएगा डी, गार्डनर। उसका मानना है कि बुद्धि के कई प्रकार होते हैं, एक ही तरह की बुद्धि नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में दिए गए आईक्यू स्तर में शिक्षणीय वर्ग को चुनें, यानी कि नीचे जो आईक्यू लेवल्स दिए गए हैं उसमें से किस आईक्यू लेवल के बच्चे को आप शिक्षित कर सकते हो।
इस क्वेश्चन में दो करेक्ट आंसर हैं, सत्तर से नब्बे और पचास से सत्तर, यानी कि पचास से नब्बे आईक्यू वाले जो स्टूडेंट्स होते हैं आप उनको शिक्षित कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि पूनम की कालानुक्रमिक उम्र तथा मानसिक उम्र नौ साल है तो उसकी बुद्धि लब्धि का वर्ग हो सकता है। यानी कि पूनम की जो वास्तविक आयु है और जो उसकी मानसिक आयु है वो सेम है नौ साल, तो उसकी बुद्धि लब्धि कैसी होगी? जाहिर सी बात है एवरेज औसत होगी। लब्धि का जो वर्ग है वो मानसिक आयु और वास्तविक आयु के डिफरेंस पे डिपेंड करता है। अगर आपकी मानसिक आयु है वो ज़्यादा है वास्तविक आयु से तो इसका मतलब है आप बहुत ही ब्राइट या इंटेलिजेंट स्टूडेंट हैं। अगर आपकी जो वास्तविक आयु है वो ज़्यादा है मानसिक आयु से, इसका मतलब आप मूर्ख हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यवहारिक बुद्धि को कहा जाता है, तो व्यवहारिक बुद्धि को मूर्त बुद्धि भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्धि के त्रिआयामी सिद्धांत के अनुसार बुद्धि के कारकों की संख्या कितनी है? तो इसका राइट आंसर आएगा 120 डी। बुद्धि का जो त्रिआयामी सिद्धांत है वो गिलफोर्ड बिने ने दिया था। बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिवेश की वस्तु जिसे प्राणी प्राप्त करने का प्रयास करता है कही जाती है, तो इसका राइट आंसर आएगा मोटिव। मोटिव यानी कि मंशा। के बाद नौवां क्वेश्चन है, प्राय बालकों की बुद्धि का मापन किया जाता है, किससे किया जाता है? अवाचिक समूह बुद्धि परीक्षणों के द्वारा और अवाचिक व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षणों के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन बुद्धि परीक्षणों के दुरुपयोग का संकेत देता है? तो इसका राइट आंसर आएगा बुद्धि लब्धि का लेबल बच्चों पे लगा के अध्यापक अपनी अकुशलता को छुपाते हैं। यानी कि अध्यापक है वो ये कह देते हैं कि इनका आईक्यू लेवल ही कम है तो हम क्या करें, हम तो इनको अच्छे से पढ़ा ही रहे हैं। तो ये बुद्धि परीक्षण का दुरुपयोग है। जबकि आईक्यू टेस्ट का उपयोग है वो अधिगम प्रक्रिया यानी कि जो लर्निंग की प्रोसेस होती है उसको और भी ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए किया जाना चाहिए और बच्चों को वर्गीकृत करने के लिए कि कौन इंटेलिजेंट है, कौन कैसे, किस पे कितनी मेहनत करने की ज़रूरत है, या फिर बच्चों की जो इम्प्रूवमेंट है सिर्फ वही पता लगाने के लिए ही बुद्धि परीक्षण किया जाना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिलफोर्ड ने अभिसारी चिंतन पद का प्रयोग किसके समान अर्थ में किया है? तो अभिसारी चिंतन यानी कि सृजनात्मकता जिसमें हो, क्रिएटिविटी हो जिसमें, कुछ नया करने की, औरों से कुछ अलग करने की चाहत हो, उसे सृजनात्मकता कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य तथा विशिष्ट कारक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? सामान्य तथा विशिष्ट कारक यानी कि द्विकारक सिद्धांत, तो इसका प्रतिपादन किया था स्पीयरमैन ने। बी इसका राइट आंसर आएगा।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्धि लब्धि संप्रत्यय विकसित किया, यानी कि बुद्धि लब्धि का जो कॉन्सेप्ट है वो किसकी देन है? तो इसका राइट आंसर आएगा टर्मन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन बच्चों की बुद्धि लब्धि खालिस्तान है साधारणतः उन्हें मानसिक न्यूनताग्रसित श्रेणी में रखते हैं। तो इसका राइट आंसर आएगा सेवेंटी, सत्तर से कम जिनकी बुद्धि लब्धि होती है उनको न्यूनताग्रसित श्रेणी में रखा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से बच्चों में अमूर्तमान प्रत्ययों को ग्रहण करने की योग्यता होती है? तो जो प्रतिभाशाली बच्चे होते हैं उनमें अमूर्तमान प्रत्ययों को ग्रहण करने की योग्यता होती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन बुद्धि के बारे में सत्य नहीं है? तो फर्स्ट ऑप्शन है, यह एक व्यक्ति की मानसिक क्षमता है, ये भी बिल्कुल सही है। बुद्धि है वो सामंजस्य स्थापित करने में सहायक है, ये भी बिल्कुल सही है। यह व्यवहार की गुणवत्ता आंकने में सहायक है, वो भी सही है। उसके बाद लास्ट ऑप्शन है, यह स्थायी एवं अपरिवर्तनशील विशेषता है, तो ये बिल्कुल गलत है। बुद्धि है वो अस्थायी होती है और परिवर्तनशील होती है। गाइस, ये वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए, इसको ध्यान में रखते हुए आज की वीडियो में बस इतना ही। बाकी के जो क्वेश्चन है वो नेक्स्ट वीडियो में discuss krenge. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन पे क्लिक कर देना ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए। Thank you so much.